हेलो, नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों एवं भैया बहनों, मैं Rahul garg shukla आपको अपने YouTube channel class ten SST की क्लास में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम आपको खनिज तथा ऊर्जा संसाधन से संबंधित कुछ बातों के बारे में कुछ विषयों के अंतर्गत चर्चाएँ करेंगे, जिसमें खनिज तथा ऊर्जा संसाधन से संबंधित चीज़ें आप समझ पाएंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। खनिजों का उपयोग एवं आर्थिक महत्व। सबसे पहले आप खनिजों के बारे में जानेंगे, खनिज किसे कहा जाता है, खनिज क्या चीज़ है और खनिज को हम कैसे समझें। तो जानिए कि खनिज एक प्राकृतिक रूप से विद्यमान समरूप तत्व है जो चट्टानों में, दरारों में, जोड़ों एवं भ्रंशों पर विदरों में मिलते हैं। एक खनिज विशेष जो निश्चित तत्वों का योग है, उन तत्वों का निर्माण उस समय के भौतिक व रासायनिक समय के भौतिक व एक प्रकार से रासायनिक परिस्थितियों का परिणाम माने जाते हैं। ये पृथ्वी की आंतरिक सतहों में अलग-अलग रूप रंगों में चमक के साथ तथा घनत्व की विविधताओं के साथ क्रिस्टलीय रूप में भूवैज्ञानिक इन्हें बताते हैं कि यह पृथ्वी की आंतरिक चट्टानों में छिपे रहते हैं, जिन्हें खोदकर निकाला जाता है। इन्हें हम एक प्रकार से महत्व दे सकते हैं, जिसका हम प्रयोग करते हैं खाने पीने के लिए एवं सभी प्रकार से। यह मूल्यवान खनिजों के रूप में भी देखे जा सकते हैं एवं राष्ट्र का इससे एक प्रकार से व्यक्तिगत विकास भी कह सकता है। खनिजों से हमारा जीवन आरामदायक व सुविधाजनक बनता है। पृथ्वी पर होने वाली जैविक क्रियाओं के लिए खनिज अत्यंत अत्यंत लाभकारी माने जाते हैं। चट्टानों में खनिज देखें तो चट्टानों में खनिजों के समरूप यौगिक माने जाते हैं। चट्टानों का निर्माण प्राकृतिक रूप से खनिजों के कणों से मिलकर होता है। इसके परिणाम स्वरूप ही खनिजों में विविध रंग एवं कठोरता, चमक, घनत्व तथा विविध प्रकार की क्रिस्टल क्रियाएं पाई जाती हैं। पृथ्वी पर उपलब्ध अधिकतर चट्टानों के बाहरी स्वरूप विभिन्न प्रकार के खनिजों का सम्मिश्रण ही माने जाते हैं। यद्यपि 2000 से अधिक खनिजों की पहचान की जा चुकी है, लेकिन अधिकतर चट्टानों में केवल कुछ ही खनिजों की बहुतायत मानी जाती है। इनके बारे में आप इस प्रकार से जान सकते हैं।
कि यह धात्विक और अधात्विक दो प्रकार के होते हैं। धात्विक का अर्थ है, धात्विक खनिज में धातु कच्चे माल के रूप में समाहित होते हैं। धातु कठोर रूप में होती है जिन्हें अधिक ऊष्मा व गर्म करके उनके असली रूप में प्राप्त किया जा सकता है, जैसे लौह अयस्क, बॉक्साइट, मैग्नीज अयस्क आदि इसके उदाहरण के रूप में माने जा सकते हैं। अधात्विक खनिज नॉन मेटलिक मिनरल्स का अर्थ होता है अधात्विक खनिज। ऐसे खनिज जो धातु के रूप में नहीं होते हैं, जैसे चूना, पत्थर, अभ्रक, पोटाश, सल्फर आदि। इन खनिजों के उदाहरण हैं। कोयला और पेट्रोलियम के रूप में पाए जाने वाले खनिज भी अधात्विक खनिज कहलाते हैं। कहने का यथार्थ है कि इनमें हम विद्युत ऊर्जा का संचारण नहीं कर सकते हैं। इसमें आप रॉक चट्टान को भी मान सकते हैं कि चट्टान में खनिजों के समरूप तत्वों में यौगिक हैं। अधिकतर चट्टानें विभिन्न अनुपातों के अनेक खनिजों का योग मानी जाती हैं। अयस्क और इस चट्टानों में जो खनिज प्राप्त होते हैं वे अन्य अवयवों या तत्वों का मिश्रण ही होते हैं। इसके लिए अयस्क शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो आप समझ पाए होंगे कि खनिज जो होता है वह मुख्यतः धात्विक और अधात्विक होता है। चट्टान या अयस्क ये इसकी एक रूप माने जा सकते हैं। खनन का मीनिंग इस प्रकार समझें, चट्टानों से खनिजों को बाहर निकालने की प्रक्रिया को ही खनन मान सकते हैं। खुला खनन करना ओपन कास्ट मीनिंग का अर्थ है कुछ खनिज जो सतह के नीचे होते हैं उन्हें सतह की खुदाई करके प्राप्त किया जा सकता है या उन्हें खुलने के बाद खनन करके हम प्राप्त करते हैं, या गहराई में खनन करते हुए सॉफ्ट मीनिंग गहराई खुदाई को सॉफ्ट माइनिंग कहते हैं। जो खनिज काफ़ी नीचे गहराई में दबे जाते हैं, दब जाते हैं, उनको खनन गहराई खुदाई करके ही प्राप्त किया जा सकता है। तो आपने इस प्रकार समझा कि खनिज किसे कहते हैं और खनिज से कितने प्रकार के होते हैं। अब आप समझें कि टॉपिक दो में कि भारत में खनिजों का संरक्षण कैसे किया जाए, Conservation of the minerals in India. तो एक समीक्षा रिवीजन नोट्स इस प्रकार से आप समझिए इसको हम कैसे एक प्रकार से रिवीजन कर सकते हैं। सभी प्रकार के खनिज समाप्त होने वाले हैं और गंभीर समस्या यह है कि जिन सभी प्रकार के खनिज संसाधनों के निर्माण व सांद्रण में लाखों वर्ष लगे हैं, हम उनका शीघ्रता से उपयोग कर रहे हैं। हमारे भारत देश में बहुतायत खनिज संसाधन पाए जाते हैं, परंतु कुछ ऐसे संसाधन हैं जो खनिज अवस्था में ठीक तरीके से हम उसके भंडारण नहीं देख सकते। खनन में दक्षता, वर्तमान प्रौद्योगिकियाँ अपनी दक्षता में इस समय अपर्याप्त हैं। संसार में अभी भी विकास करने के लिए वास्तविक रूप से बहुत दक्ष प्रौद्योगिकी उपलब्ध हैं जो वर्तमान में लाभदायक हैं। प्रौद्योगिकी के नाम से जाने जाते हैं, जैसे पेट्रोलियम पदार्थों को शुद्ध करने में बहुत सारा भंडार बेकार हो जाता है। आज इस बेकार भंडार के उपयोग से बहुत सारे उत्पाद बनाए जा सकते हैं। विकल्प इस प्रकार से दुर्लभ कोटि के अयस्कों का कम लागतों पर प्रयोग करने के लिए उन्नत प्रौद्योगिकियों का सतत विकास करते रहना होगा। इसके साथ साथ ये बात होगी कि उदाहरण के लिए पूर्व में बिजली उद्योग में तांबे का प्रयोग किया जाता था, लेकिन अब तांबे के स्थान पर एल्यूमिनियम बहुत सारी अन्य धातुओं का उपयोग कॉपर के स्थान पर किया जा रहा है। अब इसको हम पुनः चक्रण के रूप में भी देख सकते हैं। इस्पात के छोटे संयंत्रों में सारे विश्व में बड़े टुकड़े स्क्रैप का प्रयोग किया जा रहा है। यह पुनः चक्रण का सबसे अच्छा उदाहरण है। यह बेकार माल को कम करने में सहायता करता है, लेकिन इसमें पुनः चक्रण की कुशलता विकसित होती है। पुनः चक्रण खर्चीला है। विभिन्न प्रकार के खनिजों के मिश्रण करने में उनके अनुपात में समस्या खड़ी होती है। अन्यथा लोहा, कॉपर, जिंक और अन्य प्रकार के खनिजों का और पुनः चक्रण ज़्यादा किया जाता है। कम से कम निर्यात निर्यात के बारे में देखा जाए तो कम से कम निर्यात निर्यात कम से कम किया जाए तथा मूल्य बढ़ाकर उत्पादों का निर्यात किया जाए। अपने खनिज संसाधनों को सुनियोजित एवं सतत पोषणीय ढंग से प्रयोग करने के लिए एक तालमेल युक्त प्रयास करना होगा। दुर्लभ कोटि के अयस्कों का कम लागतों पर प्रयोग करने के लिए उन्नत प्रौद्योगिकियों का सतत विकास करते रहना चाहिए। धातुओं का पुनः चक्रण, रद्दी धातुओं का प्रयोग तथा अन्य प्रतिस्थापनाओं का उपयोग भविष्य में हमारे खनिज संसाधनों के संरक्षण के उपाय के लिए माना जा सकता है। अब इसमें इनके बारे में कुछ इस प्रकार से आप समझ सकते हैं कि नो द टर्म्स, यानी कुछ ऐसी बातें हैं जिसको हम शॉर्ट रूप में समझ सकते हैं, जैसे कि लौह युक्त खनिज, फेरस मिनरल्स, इन खनिजों में लौह का विस्तार मिश्रण होता है। उदाहरण के रूप में लौह अयस्क, मैंगनीज आदि, ये लौह युक्त खनिज में आते हैं। अलौह खनिज, नॉन फेरस मिनरल्स में आप समझेंगे कि इन खनिजों में लौह का विस्तार मिश्रण नहीं होता, जैसे कॉपर, एल्युमिनियम इत्यादि। इसमें लोहे की चीज़ें मिश्रित नहीं होती, इसलिए इसको अलौह कहा जाता है। धात्विक का अर्थ है मेंटलिक मिनरल्स का अर्थ है इन खनिजों के अंतर्गत धातु का विस्तार होता है, जैसे लौह अयस्क, टिन इत्यादि। इसमें धातुएँ समाहित की जा सकती हैं, इसको विस्तारित किया जा सकते हैं। अधात्विक का अर्थ है नॉन मेंटलिक मिनरल्स मिनरल्स इन खनिजों में धातु का विस्तार मिश्रण नहीं होता, जैसे अभ्रक, नमक आदि। इसमें हम धातुओं को नहीं मिश्रित कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपने जो ये खनिज संसाधन के संरक्षण के बारे में समझा कि इनका संरक्षण हम कैसे कर सकते हैं जो भारत में खनिज संसाधन है। अब इसके बारे में आप आगे पढ़ेंगे ऊर्जा संसाधन किस प्रकार से है, तो इसको हम अगले टॉपिक में आपको अध्ययन कराएंगे। तब तक आप इसको विधिवत तरीके से अध्ययन करें और समझें, इसके बारे में जानें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।